cinema show में आज बात करेंगे allu arjun की फिल्म pushpa 2 की। बताएंगे Metro In dino की नई release date क्या है। जानिए शाहरुख ने Animal पर क्या चुटकी ली और kareena kapoor की टीम ने toxic कास्टिंग की खबरों पर क्या कहा। तो आइए शुरू करते हैं आज के खबरों का सिलसिला। The Walking Dead की spin off series The Walking Dead The Ones Who Live का ट्रेलर आ गया है। रिक ग्रीम्स की ये हॉरर थ्रिलर सीरीज 25 फरवरी से देखी जा सकेगी। आदित्य रॉय कपूर, सारा अली खान, पंकज त्रिपाठी, नीना गुप्ता, अनुपम खेर, कोंकणा सेन शर्मा, ali fazal और फातिमा सना शेख की फिल्म Metro In dino की नई release date आई है। लाइफ इन Metro का ये सीक्वल 13 सितंबर को बड़े पर्दे पर रिलीज होगा। फिल्म फेयर ने बीते दिनों खबर चलाई कि yash की अगली फिल्म toxic में kareena kapoor खान होंगी। अब करीना की टीम की तरफ से बयान आया है जिसमें मीडिया से रिक्वेस्ट की गई है कि वो प्री मैच्योर खबरों को ना चलाएं। ये भी बताया गया है कि करीना की अगली फिल्म को लेकर कुछ बहुत एक्साइटिंग अनाउंसमेंट जल्दी की जाएगी, तब तक धैर्य रखें। atlee की अगली फिल्म में साउथ के जाने माने म्यूजिक कंपोजर तमन काम कर रहे हैं। atlee की प्रोडक्शन में बन रही Varun Dhawan starrer film V D eighteen में तमन का म्यूजिक होगा। इससे पहले वो रोहित शेट्टी की गोलमाल अगेन और सिम्बा में म्यूजिक दे चुके हैं। suriya ने अपनी फिल्म kungwa की शूटिंग पूरी कर ली है। suriya ने सेट से फोटो शेयर करके फिल्म की शूटिंग निपटने की जानकारी दी। ये पैन इंडिया फिल्म है जिसे 38 भाषाओं में रिलीज किया जाएगा। फिलहाल इसकी release date अनाउंस नहीं की गई है। allu arjun की pushpa 2 को लेकर खबरें चल रही थीं कि इसे पोस्टपोन किया जाएगा, मगर मेकर्स ने कंफर्म किया है कि pushpa 2 postpone नहीं होगी। इसे 15 अगस्त को ही रिलीज किया जाएगा। इसका क्लैश रोहित शेट्टी की फिल्म सिंघम अगेन से होगा। कैटरीना कैफ और विजय सेतुपति की फिल्म merry christmas की एडवांस बुकिंग चालू हो चुकी है। 12 जनवरी को रिलीज होने वाली श्रीराम राघवन की ये फिल्म हिंदी के अलावा तमिल भाषा में भी रिलीज होगी। शाहरुख ने हाल ही में एक मीडिया इवेंट में बिना नाम लिए Animal पर चुटकी ली। फिल्मों में नेगेटिव किरदार निभाने पर उन्होंने कहा, मैं ऐसा आदमी हूं जो उम्मीदवान है, लोगों को खुश करने वाली कहानियां सुनाता है। जो हीरो मैं पर्दे पर बनता हूं वो अच्छी चीजें करता है, लोगों को आशाएं और खुशियां देता है। अगर मैं कोई बुरा किरदार निभाऊं तो मेक श्योर करूंगा कि उसे बहुत तकलीफ हो और वो कुत्ते की मौत मरे। मेरा मानना है कि अच्छाई से अच्छाई जन्म लेती है। मुझे लगता है कि बुराई को लात पड़नी चाहिए। Ranbir Kapoor के Animal में उनके ग्रे शेड वाले किरदार को लेकर खूब कंट्रोवर्सी हुई थी, जिसके बाद कई बड़ी हस्तियों ने इस पर बयान भी दिया था। शाहरुख के इस स्टेटमेंट को भी उससे जोड़कर देखा जा रहा है। ali fazal जेराल्ड बटलर की एक्शन फिल्म kandhaar के सीक्वल में नजर आएंगे। पिंक विला की रिपोर्ट के मुताबिक जल्द ही इस फिल्म के प्री प्रोडक्शन पर काम शुरू किया जाएगा। मालदीव्स पर हो रहे विवाद के बाद FWICE यानी federation of western India cine employees ने सभी इंडियन प्रोड्यूसर्स से कहा है कि वो अपने मालदीव्स के लिए शेड्यूल हुए सभी शूटिंग को कैंसिल कर दें। इसे लेकर एक स्टेटमेंट भी जारी किया गया है। nayanthara की फिल्म annpoorni को लेकर खूब विवाद हुआ था। भगवान राम को मांसाहारी बताने वाली इस फिल्म पर एफआईआर भी दर्ज करवाई गई थी। तमाम विवादों के बाद नेटफ्लिक्स ने अपने प्लेटफॉर्म से फिल्म हटा दी है।
पृथ्वीराज सुकुमारन की Malayalam film the goat life का फर्स्ट लुक आ गया है, जिसे प्रभास ने लॉन्च किया है। ये एक सर्वाइवल थ्रिलर फिल्म है जो सच्ची घटना पर आधारित है। ये फिल्म 10 अप्रैल को थिएटर्स में रिलीज होगी। तो बस ये थी आज की बड़ी खबरें। जाते जाते गजराज राव की एक फिल्म सजेस्ट करेंगे। आज उनका जन्मदिन है। वैसे तो गजराज ने कई तरह के रोल्स किए, मगर 2022 में आई उनकी फिल्म थाई मसाज बहुत सुंदर फिल्म है। एक अधेड़ उम्र के आदमी की कहानी जिसकी वाइफ का निधन हो चुका है। वो अपने बेटों के साथ रहता है। अपनी इच्छाओं को दबाकर जीने वाले आत्माराम दुबे सेल्फ डिस्कवरी की राह पर निकलते हैं और थाईलैंड पहुंच जाते हैं। फिल्म तमाम सामाजिक कुंठाओं के बारे में बात करती है, कई स्टीरियोटाइप्स को तोड़ती है, एक अधेड़ उम्र के आदमी की फिजिकल नीड की बात करती है। बहुत प्यारी फिल्म है, जब वक्त मिले नेटफ्लिक्स पर देख डालिए। फिलहाल हमें दीजिए इजाजत, मुलाकात होगी कल नए एपिसोड में नई खबरों के साथ। तब तक जुड़े रहिए हमसे, देखते रहिए Lallantop Cinema. शुक्रिया।